Hello friends, welcome back to my YouTube channel First Flight. मैं अनामिका आप सबका बहुत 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 स्वागत करती हूँ। आज हम करेंगे BA program third year fifth semester GE Hindi अनुवाद व्यवहार और सिद्धांत में अनुवाद की परिभाषा और प्रकार। तो आइए हम अनुवाद की परिभाषा शुरू करते हैं। इसमें हम फ्रेंड्स दो तीन विद्वानों के अनुसार अनुवाद की परिभाषा को देखेंगे। तो पहला हम देखते हैं कैटफोर्ड के अनुसार। तो कैटफोर्ड एक विद्वान है जो कहते हैं एक भाषा की पाठ्य सामग्री को दूसरी भाषा की समानार्थक पाठ्य सामग्री में प्रतिस्थापित करना ही अनुवाद है। उसके बाद हम देखते हैं दूसरे जो हमारे विद्वान हैं न्यू मार्क के अनुसार। न्यू मार्क कहते हैं अनुवाद एक ऐसा शिल्प है जिसमें एक भाषा में व्यक्त संदेश के स्थान पर दूसरी भाषा के उसी संदेश को प्रस्तुत करने का प्रयास किया जाता है जो अनुवाद कहलाता है। उसके बाद हम थर्ड देखेंगे नाइडा के अनुसार। नाइडा भी एक तीसरे विद्वान हैं जो कहते हैं कि अनुवाद एक प्रक्रिया है जिसमें एक भाषा को दूसरी भाषा में बदला जाता है। पहले ये अनुवाद भाषा का होता है, फिर शैली का होता है। तो फ्रेंड्स, इन तीनों विद्वानों में हम देखते हैं कि जो नाइडा की परिभाषा है वो सबसे परिभाषा मतलब बहुत ज़्यादा उत्तम मानी गई है। उसके बाद अगर हम जनरली नॉर्मल वर्ड्स में बोलना चाहें परिभाषा में, तो हम क्या कह सकते हैं कि एक भाषा में प्रस्तुत की गई बातों को दूसरी भाषा में हूबहू प्रस्तुत करना या रूपांतरित करना अनुवाद कहलाता है। उसके बाद हम पढ़ेंगे अनुवाद के प्रकार। तो अनुवाद के तो बहुत सारे प्रकार हैं, लेकिन हम जो हमारे एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इम्पोर्टेंट है वही हम करेंगे। तो पहला हम करते हैं जो फर्स्ट, इसमें भी हम विद्वानों के अनुसार देखेंगे। पहले जॉन ड्राइडन देखेंगे, उसके बाद हम देखेंगे रोमन जैकोबसन का। तो जॉन ड्राइडन ने अनुवाद को तीन भागों में विभाजित किया है। पहला उन्होंने किया है मेटाफ्रेज, दूसरा किया है पैराफ्रेज, तीसरा किया है इमिटेशन। अब मेटाफ्रेज का डेफिनेशन लिखते हैं, देखते हैं। तो मेटाफ्रेज का डेफिनेशन है जब शब्द के लिए शब्द और वाक्य के लिए वाक्य का अनुवाद किया जाता है तो वह मेटाफ्रेज कहलाता है। अब पैराफ्रेज का देखते हैं। तो पैराफ्रेज होता है शब्द और वाक्य से अलग जब भाव के लिए भावानुवाद किया जाता है तो वह पैराफ्रेज कहलाता है। उसके बाद थर्ड देखते हैं हम इमिटेशन। इमिटेशन में क्या होता है फ्रेंड्स कि जब किसी रचना या कृति की आत्मा को बनाए रखने के लिए किसी शब्द और अर्थ की स्वतंत्रता होती है तो उसे हम क्या कहते हैं, इमिटेशन कहते हैं। तो इन तीनों अनुवाद के प्रकारों में से हम अगर देखें तो पैराफ्रेज जो है वो सबसे उत्तम माना गया है। पैराफ्रेज में क्या बताया गया है कि शब्द और वाक्य से अलग जब भाव के लिए अनुवाद किया जाता है, भावानुवाद किया जाता है, तो उसे हम पैराफ्रेज कहते हैं। तो फ्रेंड्स, हम जनरली देखते भी है कि अनुवाद में शब्द का अनुवाद नहीं किया जाता, बहुत कम किया जाता है, और भाव का अनुवाद, भावानुवाद बहुत ज़्यादा किया जाता है। तो पैराफ्रेज जो है वो सबसे उत्तम माना जाता है जॉन ड्राइडन का। उसके बाद हम आते हैं रोमन जैकोबसन का। रोमन जैकोबसन ने अपने पुस्तक में, जिसका नाम है ऑन द ट्रांसलेशन, उसमें लिखा है, उसमें अनुवाद के तीन प्रकार को बताया है। पहला है अंतःभाषिक अनुवाद, दूसरा है अंतर्भाषिक अनुवाद, तीसरा है अंतर प्रतीकात्मक अनुवाद। अब हम पहला देखते हैं अंतःभाषिक अनुवाद। अंतःभाषिक अनुवाद का डेफिनेशन देखते हैं तो एक भाषा के अंतर्गत किया जाने वाला अनुवाद अंतःभाषिक अनुवाद कहलाता है। यह एक ही भाषा सापेक्ष अनुवाद होता है। इस प्रकार के अनुवाद को अन्य अन्वयांतर भी कहा जाता है। इसमें अनुवादक एक भाषा में व्यक्त बात को उसी भाषा में कुछ दूसरी तरह से व्यक्त कर देता है। यह एक प्रकार से व्याख्या अनुवाद है। यानी कि फ्रेंड्स अगर हम देखें तो इसमें एक ही भाषा से दूसरा अनुवाद किया जाता है। जैसे मान लीजिए कि हम हिंदी से अगर हिंदी में ही अनुवाद करें तो अंतःभाषिक अनुवाद कहलाएगा। उसके बाद हम इसका एग्जाम्पल देख लेते हैं। तो पहले जो संस्कृत का भाष्य और टीका होता था, लिखने की परंपरा थी, तो भाष्य होता था और उसी का अनुवाद टीका के रूप में किया जाता था। तो भाष्य और टीका लिखने की परंपरा उदाहरण के रूप में हम देख सकते हैं। उसके बाद हम दूसरा देखते हैं अंतर्भाषिक अनुवाद। अंतर्भाषिक अनुवाद क्या होता है कि जब किसी एक भाषा की सामग्री के कथ्य को दूसरी भाषा में व्यक्त किया जाता है तो वह अंतर्भाषिक अनुवाद कहलाता है। मतलब हम जनरली अंतर्भाषिक अनुवाद का प्रयोग करते हैं। इसमें फ्रेंड्स क्या होता है कि एक स्रोत भाषा होती है, एक लक्ष्य भाषा होती है। तो स्रोत भाषा वो होता है जो पहले से दे रखा होता है और लक्ष्य भाषा वो होता है जिसमें हम रूपांतरित करते हैं, जिसमें अनुवाद करते हैं। तो इसमें क्या होता है फ्रेंड्स, स्रोत भाषा अलग होती है और लक्ष्य भाषा में हम अनुवाद करते हैं, तो वह क्या होता है, अंतर्भाषिक अनुवाद कहलाता है। इस प्रकार के अनुवाद को भाषांतरण भी कहा जाता है। यह एक भाषा की प्रतीक व्यवस्था में व्यक्त अर्थ को दूसरी भाषा की प्रतीक व्यवस्था में अंतरिम करने से संबंधित है। अब जैसे हम इसका एग्जाम्पल देखें तो क्या कह सकते हैं कि हमारे पास दो भाषाएं होती है इसमें, स्रोत भाषा और लक्ष्य भाषा। मान लीजिए जैसे, जैसे हिंदी से अंग्रेजी में अनुवाद किया, अंग्रेजी से जापानी में किया, उड़िया से मराठी में किया या मराठी से उड़िया में किया, तो ये सारे क्या हो जाएंगे, अंतर्भाषिक अनुवाद, अंतर्भाषिक अनुवाद। अब जैसे हम सबसे बेस्ट एग्जाम्पल लें तो विलियम बटलर इट्स की कविता जो थी व्हेन यू आर ओल्ड, उसका अनुवाद हरिवंश राय बच्चन द्वारा किया गया है, जब तुम बूढ़ी होना। तो फ्रेंड्स जो इट्स की कविता थी, पोयम थी व्हेन यू आर ओल्ड, वो क्या हो गया, स्रोत भाषा क्या हो गया उसका, इंग्लिश हो गया। लेकिन हरिवंश राय बच्चन जी द्वारा किया गया जब तुम बूढ़ी होना, यानी कि हिंदी में किया गया, तो ये अनुवाद ये हो गया हमारा अंतर्भाषिक अनुवाद। उसके बाद हम तीसरा देखते हैं अंतर प्रतीकात्मक अनुवाद। इसमें क्या होता है फ्रेंड्स कि प्रतीकों के माध्यम से, सिंबल्स के माध्यम से अनुवाद को किया जाता है। जैसे मान लीजिए मैं डेफिनेशन लिखूँ तो भाषा एक प्रतीकात्मक व्यवस्था है। प्रत्येक भाषा में कथ्य को भिन्न भिन्न प्रतीकों से व्यक्त किया जा सकता है। संप्रेषण अथवा विचारों का आदान प्रदान इसका उद्देश्य होता है। मान लीजिए फ्रेंड्स, जैसे उदाहरण आप ले सकते हैं कि चौराहे पर पर रुकने के अर्थ में लाल बत्ती वस्तुतः एक प्रतीक है। यानी कि चौराहे पे रुकते हैं हम तो लाल बत्ती जो है वो एक प्रतीक है, एक सिंबल है, उसके थ्रू हम प्रतीकात्मक अनुवाद को व्यक्त करते हैं। उसके बाद हम दूसरा देखते हैं कि किसी कविता को सुरों में ढालना अंतर प्रतीकात्मक अनुवाद कहलाता है। किसी कविता को है उसको हम सिम-, सिंबल्स के माध्यम से अगर समझाते हैं तो क्या होता है, वो अंतः, अ, हमारा अंतर प्रतीकात्मक अनुवाद कहलाता है। उसके बाद हम देखेंगे फ्रेंड्स जो सबसे इम्पोर्टेंट हमारा भाषा के प्रकार में होता है, सॉरी अनुवाद के प्रकार में होता है, तो अनुवाद के भाषा परक प्रकार। इसमें हम देखते हैं कि मेनली जो हम मतलब हमारे पास है, हमारे पास मतलब इसमें है सात मतलब इसके प्रकार है। अंतः, अ, भाषा परक प्रकार के सात प्रकार है हमारे पास। पहला है शब्दानुवाद, दूसरा है भावानुवाद, तीसरा है छाया अनुवाद, चौथा है सारानुवाद, पांचवा है व्याख्या अनुवाद, छठा है आदर्श अनुवाद, सातवां है रूपांतरण अनुवाद। तो अब हम एक एक करके इसका डेफिनेशन करेंगे। तो पहला क्या है, शब्दानुवाद। तो फ्रेंड्स शब्द, अ, इसके वर्ड से ही पता चला कि शब्दानुवाद यानी कि इसमें शब्द, शब्दों को शब्द मतलब शब्द टू शब्द अनुवाद किया जाता है। तो इसका डेफिनेशन अगर देखें तो स्रोत भाषा के शब्द एवं शब्द क्रम को उसी प्रकार लक्ष्य भाषा में रूपांतरित करना शब्दानुवाद कहलाता है। यहाँ अनुवादक का लक्ष्य मूल भाषा के विचारों को रूपांतरित करने से अधिक शब्दों का यथावत अनुवाद करने से होता है। शब्दानुवाद उच्च कोटि के अनुवाद की श्रेणी में नहीं आता है। मीन्स मान लीजिए कि शब्दानुवाद अगर, अगर हम करते हैं तो उसका भाव ही नहीं निकल के आएगा, तो शब्दानुवाद हमारा व्यर्थ हो जाएगा। इसमें भाव को महत्व नहीं दिया जाता, इसमें शब्दों को ज़्यादा महत्व दिया जाता है। उसके बाद हम सेकंड देखते हैं हमारा भाषा परक प्रकार का सेकंड पॉइंट है भावानुवाद। भावानुवाद क्या होता है, भावों का अनुवाद। इसमें शब्दों को महत्व नहीं दिया जाता है और भावों को, उसके अर्थ को जानने पे ज़्यादा बल दिया जाता है। तो इसका डेफिनेशन करते हैं तो साहित्यिक कृतियों के संदर्भ में भावानुवाद का विशेष महत्व होता है। इस प्रकार के अनुवाद में मूल भाषा के भावों, विचारों एवं संदेशों को लक्ष्य भाषा में रूपांतरित किया जाता है। इस संदर्भ में भोलानाथ तिवारी का कहना है कि मूल सामग्री यदि सूक्ष्म भावों वाली हो तो उसका भावानुवाद करते हैं। यानी कि भावानुवाद सबसे मेन माना जाता है, इसमें सबसे महत्वपूर्ण है कि भावों का अनुवाद हो। अगर भावों का अनुवाद नहीं होगा तो जो रचना है वो पाठक समझ नहीं पाएंगे, क्योंकि शब्दों का या अर्थ, शब्दों का अनुवाद पाठक के समझ में इतना नहीं आ पाएगा। तीसरा हम करते हैं छाया अनुवाद। छाया अनुवाद क्या होता है कि इसमें मूल पाठ का अर्थ छाया को ग्रहण कर अनुवाद किया जाता है। यानी कि मान लीजिए अगर मैं पूरा डेफिनेशन इसका दूँ तो अनुवाद सिद्धांत में छाया शब्द का प्रयोग अति प्राचीन है।
इसमें मूल पाठ का अर्थ छाया को ग्रहण कर अनुवाद किया जाता है। छाया अनुवाद में शब्दों, भावों तथा संकल्पनाओं के संकलित प्रभाव को लक्ष्य भाषा में रूपांतरित किया जाता है। मतलब फ्रेंड्स, अगर सिंपल भाषा में अगर मैं समझाना चाहूँ, आप समझना चाहें तो छाया अनुवाद क्या होता है कि जैसे कोई हमने रचना पढ़ी, उसके दो तीन बातों को ध्यान में रख के पूरा मतलब पूरा अनुवाद कर देना, वो छाया अनुवाद कहलाता है। उसके बाद हम करते हैं सारा अनुवाद। सारा अनुवाद यानी समरी, समरी ट्रांसलेशन, मतलब कि छोटा रूप कर देना उसका। तो मान लीजिए कि स्रोत भाषा में बहुत बड़ा ग्रंथ है कोई, तो उसे अगर हम सारा अनुवाद करते हैं तो बहुत छोटा रूप उसका रूपांतरण कर सकते हैं। तो सारा अनुवाद का अगर एग्जाम मतलब डेफिनेशन लिखना चाहें आप तो लिखिए कि सारा अनुवाद का अर्थ होता है किसी भी विस्तृत विचार अथवा सामग्री का संक्षेप में अनुवाद करना, वो वो सारा अनुवाद कहलाता है। लंबी रचनाएं होती है, इसमें राजनीतिक भाषण होते हैं, प्रतिवेदन होते हैं, तो इन सबको क्या करते हैं, छोटे-छोटे समरी के रूप में इसे तैयार किया जाता है और उसका रूपांतरण किया जाता है लक्ष्य भाषा में। उसके बाद हम करते हैं व्याख्या अनुवाद। व्याख्या अनुवाद में मतलब कि इसको ब्रॉड लेवल में लिखना, यानी कि छोटा सा कोई मूल स्रोत जो है, मूल भाषा है, वो थोड़ा सा मतलब थोड़े से वाक्यों में समझाया गया तो उसको अच्छे से व्याख्या करके लिखना। तो इसका डेफिनेशन लिखना चाहेंगे आप तो लिखिए कि व्याख्या अनुवाद को भाष्यानुवाद भी कहते हैं। इस प्रकार के अनुवाद में अनुवादक मूल सामग्री के साथ साथ उसकी व्याख्या भी प्रस्तुत करता है। व्याख्या अनुवाद में अनुवादक का व्यक्तित्व महत्वपूर्ण होता है, यानी कि अच्छे से उसका व्याख्या करके अच्छे से अनुवाद करना। उसके बाद हम आते हैं आदर्श अनुवाद में। आदर्श अनुवाद वो होता है जो मतलब अगर आप डेफिनेशन लिखना चाहें तो लिखिए कि आदर्श अनुवाद को सटीक अनुवाद भी कहा जाता है। इसमें अनुवादक आचार्य की भूमिका निभाता है तथा स्रोत भाषा की मूल सामग्री का अनुवाद अर्थ एवं अभिव्यक्ति सहित लक्ष्य भाषा में निकटतम एवं स्वाभाविक समानार्थों द्वारा करता है। आदर्श अनुवाद में अनुवादक तटस्थ रहता है तथा उसके भावों एवं विचारों की छाया अनुदित सामग्री पर नहीं पड़ती है, यानी कि एकदम आदर्शपूर्ण तरीके से, एकदम डिसिप्लिन तरीके से उसका अनुवाद किया जाता है। जैसे स्रोत भाषा में कोई बात कही गई है तो लक्ष्य भाषा में अच्छे से उसे रूपांतरित करना आदर्श अनुवाद हो जाता है। उसके बाद हम आते हैं सेवेंथ पे, रूपांतरण अनुवाद। तो रूपांतरण अनुवाद का एग्जाम वो डेफिनेशन लिखिए कि रूपांतरण में स्रोत भाषा की किसी रचना का अन्य विधा साहित्य के रूप में रूपांतरण कर दिया जाता है। यानी कि रूपांतरण यानी कि चेंज करना, वही अनुवाद करना, यानी कि कोई स्रोत भाषा है उसका हम लक्ष्य भाषा में रूपांतरित उसको कर दे रहे तो वो रूपांतरित अनुवाद कहलाता है।
संचार माध्यमों के बढ़ते हुए प्रभाव एवं उसकी लोकप्रियता को देखते हुए कविता, कहानी आदि साहित्य रूपों का नाट्य अनुवाद विशेष रूप से प्रचलित हो रहा है। मतलब रूपांतरण कर दिया जाता है और नाटक में रूपांतरण अनुवाद ज़्यादा किया जाता है क्योंकि लक्ष्य स्रोत भाषा में कोई बात कही कही गई है उसको लक्ष्य भाषा में मतलब एकदम हाव भाव से प्रकट करना वही रूपांतरण अनुवाद हो जाता है। उसके बाद हम नेक्स्ट करते हैं अनुवाद के पाठ प्रकृति परक प्रकार। इसमें मेनली छः प्रकार हैं हमारे पास। तो पहला है हमारा सृजनात्मक साहित्य अनुवाद, दूसरा है विज्ञान अनुवाद, तीसरा है वाणिज्य अनुवाद, चौथा है विधि अनुवाद, पांचवा है तकनीकी अनुवाद और छठा है मीडिया अनुवाद। तो मैं आपको थोड़ा मतलब इसका वो बताऊंगी डेफिनेशन, तो आप लिख लीजिएगा। पहला हम करते हैं सृजनात्मक साहित्य अनुवाद। सृजनात्मक साहित्य अनुवाद में काव्य, कथा, कथा साहित्य, नाटक, जीवनी, आत्मकथा, निबंध, रेखाचित्र, डायरी, आलोचना, संस्मरण आदि के अनुवाद का समावेश होता है। मतलब कि इन सबको, नाटक को, निबंध को, आत्मकथा को, रेखाचित्र को, जीवनी को, नाटक को, इन सबको क्या कहते हैं? सृजनात्मक साहित्य। अब इनका अनुवाद किया जाता है इसमें साहित्यिक, सृजनात्मक साहित्यिक अनुवाद में। उसके बाद सृजनात्मक साहित्य अनुवाद को शैली प्रधान अनुवाद माना जाता है। अनुवादक को भाषा की अपेक्षा भाव के प्रति अधिक सहज सहज सजग रहना होता है और उसे बनाए रखने के लिए शब्दानुवाद की अपेक्षा भावानुवाद किया जाता है। सृजनात्मक साहित्य अनुवाद में मुख्य रूप से काव्यानुवाद, कथानुवाद, नाटकानुवाद आदि का समावेश होता है। मतलब इसमें हम मेनली ये देखते हैं कि इसमें सृजनात्मक जो अनुवाद है, जैसे नाटक का, जीवनी का अनुवाद जो किया जाता है या आत्मकथा का, तो उसमें हम देखते हैं कि शब्दानुवाद के स्थान पे भावानुवाद को मेनली बहुत ज़्यादा महत्व दिया जाता है। उसके बाद हम सेकंड करते हैं विज्ञान अनुवाद। अब विज्ञान के क्षेत्र में जो अनुवाद होता है उसे विज्ञान अनुवाद कहते हैं। तो मैं एक एक वर्ड बताऊंगी, आप नोट कर लीजिएगा। तो विज्ञान वैज्ञानिक अनुवाद की आवश्यकता दुनिया के प्रत्येक देश को है, विशेषकर उन देशों को जहां विज्ञान के क्षेत्र में पर्याप्त विकास नहीं हुआ है। विज्ञान सामग्री के अनुवाद के लिए बहुत सावधानी की आवश्यकता होती है ताकि मूल भाषा की सूचनाएं लक्ष्य भाषा में अनुवाद होकर आने पर नष्ट ना हो जाए। मतलब कि जो मूल भाषा है उसकी प्रकृति बनी रहे, क्योंकि विज्ञान के क्षेत्र में आविष्कार होते हैं और आविष्कार होते हैं तो उसके लिए हमें सजग रूप से एकदम सचेत होकर अनुवाद करने की आवश्यकता होती है। उसके बाद विज्ञान पाठ में विषय मुख्य है और शैली गौण है। ध्यान से सुनिएगा यहाँ पे और नोट डाउन कर लीजिएगा कि विज्ञान पाठ में विषय मुख्य है और शैली गौण है, इसलिए अनुवादक को विषय का ज्ञान होना जरूरी है। साथ ही उसकी भाषा घुमाव फिराव वाली ना हो, यह भी आवश्यक है, क्योंकि विज्ञान अनुवाद में सरल और स्पष्ट भाषा का प्रयोग होता है, तभी लोगों को इजी लैंग्वेज में विज्ञान विज्ञान का महत्व समझ में आएगा। उसके बाद हम नेक्स्ट करते हैं वाणिज्य अनुवाद। वाणिज्य अनुवाद क्या होता है? जो वाणिज्य के क्षेत्र में अनुवाद किया जा जाता है। जैसे मान लीजिए बैंकिंग के क्षेत्र में अनुवाद हो गया, या मान लीजिए कोई मीडिया के क्षेत्र में अनुवाद हो गया, प्रिंट मीडिया, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया, तो ये सब वाणिज्य हो गया। तो मैं डेफिनेशन बताऊँगी, आप लिख लीजिएगा। वाणिज्य अनुवाद अर्थात वाणिज्य से संबंधित विभिन्न क्षेत्रों की लिखित सामग्री का अनुवाद, जैसे उद्योग, व्यापार, बैंक, फिल्म, पर्यटन आदि क्षेत्रों में लेन देन, क्रय विक्रय, नियम कानून, सूचना विज्ञापन आदि सामग्री की विभिन्न भाषाओं में आवश्यकता होती है। इस दिशा में वाणिज्य अनुवाद बहुत उपयोगी होता है, इसका इम्पोर्टेंस बहुत ज़्यादा होता है आज के समय में। अगर हम देखें तो आज ग्लोबलाइजेशन का युग है, वैश्वीकरण का युग है, और आज के समय में वाणिज्य अनुवाद बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंस रखता है हमारे लिए। उसके बाद हम फोर्थ करते हैं विधि अनुवाद। विधि, जैसा कि हम सभी जानते हैं कि कानून से संबंधित संबंधित जो अनुवाद होते हैं उन्हें विधि अनुवाद कहते हैं। तो ये थोड़ा सा बड़ा है तो आप लोग लिख लीजिएगा, मैं बोल रही हूँ। यहाँ विधि का अर्थ कानून से है। कानून अथवा न्याय संबंधी सामग्री का अनुवाद काफ़ी दुष्कर माना जाता है, यानी कि कठिन माना जाता है। विधि शब्दावली उपलब्ध होने के कारण शायद विधि अनुवाद देखने में सरल लगता हो, पर वास्तव में यह बहुत कठिन है। यानी कि विधि के क्षेत्र में कुछ पारिभाषिक शब्दावलियाँ आ गई है जिसलिए जिसके चलते ये क्या होता है, थोड़ा आसान लगता है, बट ये इतना आसान है नहीं। उसके बाद विधि स्वरूप अनुवाद के लिए अनुवादक को विधि संबंधी ज्ञान होना अति आवश्यक है। आपको फ्रेंड्स पता होगा कि अनुवादक को दो भाषाओं का कम से कम ज्ञान होना चाहिए, एक लक्ष्य भाषा का, एक स्रोत भाषा का। जिस भाषा से वो अनुवाद कर रहे हैं और जिसमें कर रहे हैं, उन दो भाषाओं का अनुवाद उन्हें बहुत अच्छे से होना चाहिए, ज्ञान होना चाहिए उनको अनुवाद करने के लिए। उसके बाद विधि संबंधी अनुवाद स्पष्ट और शुद्ध होना अनिवार्य है। अगर आप मतलब अगर मान लीजिए शुद्ध नहीं होगा, मतलब गलत हो गए, बहुत सारे वर्ड्स गलत होंगे, तो विधि हमें कानून पता ही नहीं चलेगा। तो इसका बहुत सजग तरीके से, सहज तरीके से अनुवाद करना चाहिए। उसके बाद थोड़ा सा और बताऊंगी कि भारत की स्वतंत्रता के पश्चात भी नवनिर्मित संविधान के अनुच्छेद 345 में राज्यों को जब तक राज्य भाषा में विधि व्यवस्था ना बने तब तक शासकीय कार्यों के लिए अंग्रेजी भाषा का प्रयोग करने को कहा गया। यानी कि विधि अनुवाद में जब तक पारिभाषिक शब्द नहीं आ जाते हैं, हिंदी का प्रचलन नहीं हो जाता, तब तक अंग्रेजी भाषा में ही आ, बात करने के लिए इजाज़त दी गई है अनुच्छेद में, मतलब संविधान के अनुच्छेद 345 में। उसके बाद हम नेक्स्ट आते हैं, इतना ही काफ़ी है इसमें। इसके बाद हम नेक्स्ट आते हैं तकनीकी अनुवाद। अब तकनीकी अनुवाद क्या होता है, तो मैं डेफिनेशन बोल रही हूँ, आप लोग लिख लीजिएगा। आधुनिक युग ज्ञान और विज्ञान का युग है, हम सभी जानते हैं।
और विभिन्न देशों में विज्ञान और तकनीकी क्षेत्र में लगातार खोजें और आविष्कार किए जा रहे हैं। विश्व में हो रहा यह विज्ञान और तकनीक संबंधी विकास बाकी विश्व को अनुवाद के द्वारा ही प्राप्त हो सका है और अन्य देशों ने भी इसका लाभ उठाया है। मान लीजिए फ्रेंड्स कि हमारे देश में किसी तकनीक का या फिर किसी टेक्नोलॉजी का विकास हुआ है तो वो अन्य देशों को कैसे पता चलेगा? तो अनुवाद के द्वारा पता चलेगा। मान लीजिए कि अमेरिका ने कोई सैटेलाइट लॉन्च किया है या फिर रूस ने किया है, तो तकनीक प्रौद्योगिकी बनी है कोई वहाँ पे कुछ भी प्रौद्योगिकी या तकनीक है तो उसका पता हमें कैसे चलेगा? तो अनुवाद के द्वारा हमें पता चलेगा। तो इसमें ऐसा समझा जाता है कि भाव और शैली संबंधी समस्याएँ ना होने के कारण तकनीकी अनुवाद आसान होता है, परंतु यह सच नहीं है, मतलब कि इतना आसान नहीं होता है। साहित्यिक अनु, ये तकनीकी अनुवाद भी थोड़ा सा कठिन माना जाता है और ये स्पष्ट होना चाहिए, प्रामाणिक होना चाहिए, इसलिए थोड़ा सा ये कठिन माना जाते जाता है क्योंकि इसमें प्रमाण की भी ज़रूरत होती है। उसके बाद हम आते हैं मीडिया अनुवाद है, लास्ट बट नॉट लीस्ट, इसके बाद भी मैं वीडियो बनाऊंगी। तो मीडिया अनुवाद पे आते हैं। तो आधुनिक युग में डेफिनेशन बोल रही हूँ, आधुनिक युग में मीडिया की भूमिका और महत्व को नकारा नहीं जा सकता। हम सभी को पता है कि आजकल हम सोते मतलब उठते हैं, मॉर्निंग में उठते हैं और उठते के साथ ही मीडिया कि हम टीवी न्यूज़ चैनल लगा लेते हैं, राज्यसभा टीवी हो या फिर कोई न्यूज़ चैनल लगा लेते हैं और देखते रहते हैं और सोते टाइम तक भी देखते रहते हैं, या कोई फ़नी वीडियो हो गया या फिर कुछ हो गया। तो मतलब मीडिया जो है ना, प्रिंट मीडिया हो या फिर इलेक्ट्रॉनिक मीडिया हो, या मान लीजिए न्यूज़पेपर प्रिंट मीडिया में आ गया या इलेक्ट्रॉनिक में टीवी मान लीजिए रेडियो आ गया, तो ये सब क्या है, बहुत ज़्यादा हमारे अभी के लाइफ में बहुत मेन भूमिका निभाता है। तो दुनिया की सारी जानकारी समाचार पत्र, टेलीविज़न, इंटरनेट, रेडियो आदि के द्वारा ही हमें प्राप्त होते हैं, क्षण क्षण में प्राप्त होते हैं। तो मीडिया अनुवाद अन्य अनुवाद प्रकारों से अलग है, थोड़ा सा अलग है ये। सूचना का संप्रेषण तुरंत करना होता है, जैसा कि हम देखते हैं कि सनसन सनसनीखेज घटना या फिर ऐसे कुछ आता है तो क्या होता है कि हमें तुरंत करना होता है। तो मैं इसको पढ़ूंगी थोड़ा सा, आप लोग लिख लीजिएगा। मीडिया अनुवाद अन्य अनुवाद प्रकारों से अलग है, सूचना का संप्रेषण तुरंत करना होता है, अतः कोश या विषय सलाहकार की मदद लेना मुश्किल होता है। अतः अनुवाद करते समय उच्चारण, क्या-क्या ध्यान रखना है मीडिया अनुवाद में, तो उच्चारण, शीर्षक, मुख्य सामग्री आदि सभी पहलुओं का ध्यान रखना है, ताकि जो मुख्य सामग्री है उससे जो श्रोता है, पाठक है, वो भटके नहीं और मुख्य सामग्री अच्छे से डिफाइन किया हो। तो आज के लिए फ्रेंड्स इतना ही। Thank you for watching me.